यदि एक त्रिभुज के कोणों में अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार का हो तो सबसे बड़े कोण का माप है। चार विकल्प हैं। ए विकल्प है साठ डिग्री, बी है सत्तर डिग्री, सी है अठहत्तर डिग्री और डी विकल्प है अस्सी डिग्री। तो हम, हमें यहाँ दिया गया है कि त्रिभुज के कोणों में अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार का है। अर्थात हम यहाँ मान लें कि त्रिभुज के कोण हैं दो एक्स डिग्री, तीन एक्स डिग्री और चार एक्स डिग्री। तो त्रिभुज के कोणों में अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार का हो जाएगा। तो हमने क्या माना? हमने माना त्रिभुज के कोण हैं दो एक्स डिग्री, तीन एक्स डिग्री और चार एक्स डिग्री। अर्थात हमारा जो चार एक्स डिग्री है वो सबसे बड़ा कोण है, उसका माप हमारा उत्तर है। तो हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, अर्थात यहाँ x दो एक्स डिग्री प्लस तीन एक्स डिग्री प्लस चार एक्स डिग्री का मान 180 डिग्री के बराबर है। अब हम इस समीकरण से x का मान ज्ञात करते हैं तो ये हो गया नौ एक्स डिग्री बराबर 180 डिग्री, अर्थात x डिग्री हो गया 180 बटा नौ डिग्री, जो कि 20 डिग्री के बराबर है। तो हमने x का मान प्राप्त कर लिया 20 डिग्री, इसलिए सबसे बड़ा कोण चार इंटू बीस डिग्री बराबर अस्सी डिग्री होगा, क्योंकि सबसे बड़ा कोण है चार एक्स डिग्री, इसलिए सबसे बड़ा बड़ा कोण हो गया चार इंटू बीस डिग्री अर्थात अस्सी डिग्री। हमारा विकल्प डी यहां सही विकल्प है। यदि एक कोण और उसका पूरक कोण क्रमशः x और एक्स स्क्वायर हैं तो कोण x का माप होगा। ए ऑप्शन है साठ डिग्री, बी है आठ डिग्री, सी नौ डिग्री और डी ऑप्शन है दस डिग्री। तो यहां हम प्रश्नानुसार देखते हैं कि x प्लस एक्स स्क्वायर बराबर नब्बे है, क्योंकि हम जानते हैं कि दो कोण पूरक होते हैं तो उनका योग 90 डिग्री के बराबर होता है। तो यहाँ पूरक कोण हमें कौन-कौन से दे रखे हैं? दो, एक तो x कोण दे रखा है और उसका पूरक कोण है एक्स स्क्वायर, अर्थात x प्लस एक्स स्क्वायर का जोड़ नब्बे के बराबर है। अब हमें एक द्विघात समीकरण मिल गया। हमारा द्विघात समीकरण है x square plus x minus नब्बे बराबर जीरो। तो हमें अब हम इस द्विघात समीकरण को हल करते हैं। तो यहाँ हमें मध्य पद अर्थात x को इस प्रकार विभक्त करना है कि हमें घटाने से एक मिल जाए और उन्हें उन दो संख्याओं को गुणा करने से हमें नब्बे मिले। तो स्पष्ट है कि वो दो संख्याएं दस और नौ हैं। यदि हम दस में से नौ को घटाएंगे तो हमें एक मिल जाएगा और दस को यदि हम नौ से गुणा करेंगे तो हमें नब्बे मिलता है। तो इसलिए हमने मध्य पद को विभक्त कर दिया, मिडिल टर्म को स्प्लिट करके हमने लिख दिया दस एक्स माइनस नौ एक्स और हमारा द्विघात समीकरण बन गया एक्स स्क्वायर प्लस दस एक्स माइनस नौ एक्स माइनस नब्बे बराबर जीरो। पहले दो पदों में हम x कॉमन लेते हैं तो हमें क्या प्राप्त होगा, x प्लस दस और माइनस नौ यदि हम अगले दो पदों में कॉमन लें तो हमें प्राप्त होता है x प्लस दस ब्रैकेट में, और ये मान जीरो के बराबर है, अर्थात x प्लस दस इंटू एक्स माइनस नौ जीरो के बराबर है। यदि x प्लस दस जीरो के बराबर है तो x का मान हो जाएगा माइनस दस, और यदि x का मान, यदि x माइनस नौ का मान जीरो के बराबर है तो x बराबर हो जाएगा नौ। अर्थात हमारे को जो दो मान प्राप्त हो गए x के, माइनस दस या नौ। अब हम देखते हैं कि x बराबर माइनस दस अग्राह्य है, इसलिए हमने इसको रिजेक्ट कर दिया क्योंकि ये कोण का माप है, अतः हमारा जो मान्य मान है वो है x बराबर नौ। तो हमारा अभिष्ट कोण x का माप नौ डिग्री है। तो इस प्रकार हमने x का माप ज्ञात कर लिया, x बराबर नौ, अर्थात हमारा यहां पर विकल्प C सही है। प्रश्न है, दिए गए चित्र में यदि कोण BOC बराबर सात एक्स डिग्री प्लस बीस डिग्री और कोण COA बराबर है तीन एक्स डिग्री, तो x का मान क्या होना चाहिए कि AOB एक सरल रेखा बन जाए। यहां हमें कोण BOC का मान दिया गया है सात एक्स डिग्री प्लस बीस एक्स प्लस बीस डिग्री और कोण COA का मान हमें दिया गया है तीन एक्स डिग्री। तो तीन एक्स डिग्री तो COA कोण है और BOC कोण, BOC कोण है सात एक्स डिग्री प्लस बीस डिग्री। हमें x का मान ज्ञात करना है कि AOB एक सरल रेखा बन जाए। चार ऑप्शन हमें दिए गए हैं, चौदह डिग्री, सोलह डिग्री, बीस डिग्री और डी है बाईस डिग्री। तो यहां हम जानते हैं कि AOB सरल रेखा होगी जबकि कोण AOB बराबर एक सौ अस्सी डिग्री होगा। तो AOB कोण क्या है? AOB कोण कोण COA प्लस BOC का जोड़ है। तो इसलिए कोण AOB बराबर एक सौ अस्सी डिग्री अर्थात कोण AOC प्लस कोण BOC बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, अर्थात तीन एक्स, क्योंकि कोण ए ओ सी तीन एक्स है, तीन एक्स डिग्री है, तो तीन एक्स डिग्री प्लस सात एक्स प्लस बीस डिग्री, क्योंकि कोण बी ओ सी सात एक्स डिग्री प्लस बीस एक्स डिग्री है, इसका मान 180 डिग्री के बराबर होना चाहिए। तो इस सरल, इस समीकरण को हम हल करते हैं, अर्थात दस एक्स डिग्री बराबर हो गया 180 डिग्री माइनस बीस डिग्री, अर्थात 160 डिग्री। तो एक्स डिग्री बराबर हो गया 160 डिग्री बटा 10 डिग्री, अर्थात यह मान हो गया 16 डिग्री के बराबर। तो इसलिए हमारा विकल्प बी सही है। तो अतः हमारा विकल्प बी सही विकल्प है। यदि दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा इस प्रकार काटे कि तिर्यक रेखा के एक ओर बने आंतरिक कोणों में अनुपात दो अनुपात तीन हो तो बड़े कोण का माप होगा। हमें चार विकल्प मिले हैं, ए 36 डिग्री, बी चौवन डिग्री, सी 120 डिग्री और डी विकल्प है 108 डिग्री। तो हम यहाँ चित्र बनाते हैं और चित्र से प्रश्न को समझते हैं। हम जानते हैं कि दो समांतर रेखाएँ यदि हैं और तिर्यक रेखा उन्हें इस प्रकार से काटती है तो एक और जो जो कोण बनेंगे, जो उस तिर्यक रेखा के एक और कोण बनेंगे, आंतरिक कोण, वो इस प्रकार से होंगे जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है। अब हमें प्रश्न में दिया गया है कि आंतरिक कोणों में अनुपात दो अनुपात तीन है। तो यहाँ हमने एक कोण को मान लिया, छोटे कोण को मान लिया दो एक्स डिग्री और बड़े कोण को मान लिया तीन एक्स डिग्री, ताकि उन कोणों में अनुपात हो जाए दो अनुपात तीन। तो यहाँ हमने क्या किया, हमने चित्र बनाया और चित्र से हमने आंतरिक कोणों को दर्शा दिया। अब हम देखते हैं कि जो तिर्यक रेखा के एक ओर बने आंतरिक कोण होते हैं उनका योग 180 डिग्री के बराबर होता है। अर्थात यहाँ, यहाँ दो एक्स डिग्री एक कोण है और तीन एक्स डिग्री अगर दूसरा कोण है तो उनका योग 180 डिग्री के बराबर है। तो दो एक्स डिग्री प्लस तीन एक्स डिग्री 180 डिग्री के बराबर है, अर्थात पांच एक्स डिग्री 180 डिग्री के बराबर है, जो हमें देता है कि एक्स डिग्री बराबर है 180 डिग्री बटे पांच, अर्थात 36 डिग्री। तो बड़ा कोण कौन सा है? बड़ा कोण तीन एक्स डिग्री है, इसलिए बड़ा कोण हो गया तीन इंटू छत्तीस डिग्री अर्थात 108 डिग्री। अर्थात हमारा यहाँ विकल्प डी सही है, हमारा डी विकल्प है 108 डिग्री। तो यहाँ हमने इस प्रश्न में क्या किया है, हमने जो तिर्यक रेखा के एक ओर जो बने आंतरिक कोण हैं उनको दो एक्स डिग्री और तीन एक्स डिग्री मान लिया और हमने हम क्योंकि जानते हैं कि तिर्यक रेखा के एक ओर बने आंतरिक कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो हमने उन दोनों कोणों का योग को 180 डिग्री के बराबर करके x का मान ज्ञात कर लिया और क्योंकि बड़ा कोण 3x degree है इसलिए हमने 3x degree का मान ज्ञात कर लिया जो कि 108 डिग्री के बराबर है। यदि कोई कोण स्वयं के पूरक कोण से 14 डिग्री अधिक है तो कोण का माप होगा A 45 degree, B 48 degree, C 52 degree और डी विकल्प है 38 डिग्री। तो हम जानते हैं कि जब दो कोणों का योग 90 डिग्री हो तो हम उन्हें पूरक कोण कहते हैं। तो यहाँ यदि हम मान लें कि कोण x degree है तो पूरक कोण 90 90 डिग्री माइनस x degree होगा। हमने मान लिया कि कोण x degree है तो पूरक कोण 90 डिग्री माइनस x degree होगा, क्योंकि जब दो कोणों का योग 90 डिग्री हो जाएगा तो हम उन्हें पूरक कोण कहते हैं। अब हमें x degree का मान निकालना है। प्रश्नानुसार हम देखते हैं कि x degree minus 90 degree minus x degree का मान 14 है, क्योंकि स्वयं के पूरक कोण से कोण 14 डिग्री अधिक है, इसलिए यदि हम x degree में से 90 डिग्री माइनस x degree को घटाएंगे तो हमें 14 डिग्री प्राप्त हो जाएगा। अर्थात हमें अब इस समीकरण से x का मान ज्ञात करना है, तो ब्रैकेट खोलने से हमें प्राप्त होगा x degree minus 90 degree plus x degree बराबर 14 डिग्री, जो हो गया 2x degree बराबर 90 डिग्री प्लस 14 डिग्री अर्थात 104 डिग्री। तो x degree का मान हो गया 104 डिग्री बटा 2 अर्थात 52 डिग्री के बराबर। तो हमारा यहाँ विकल्प सी सही है, उत्तर है 52 डिग्री।